तो आज हम करेले से एक ऐसा रेसिपी बनाएंगे जो कोई सब्जी या भाजी नहीं है, ये एक स्नैक्स बनेगी। तो आप इसे french fries, करेले का french fries भी कह सकते हैं, जो आपको थोड़ी भी कड़वी नहीं लगेगी, इतना मतलब टेस्टी लगेगी और इतना अलग रेसिपी है। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं, फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। तो वैसे तो करेला देखने से हमारा जो मुंह है ये सिकुड़ जाता है, क्योंकि करेला मतलब कड़वा। तो ये जो रेसिपी है ना, ये आपको थोड़ी भी कड़वा नहीं लगेगी। और ये जो रेसिपी है आप इसे सिर्फ चावल के साथ डिनर या लंच के साथ नहीं, आप चाय के साथ में भी खा सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इस तरह का करेला लेना है। तो मेरे हिसाब से ये बड़े साइज़ का जो लंबे वाला, जो लंबा वाला करेला आता है ना, उसी का यूज़ करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि जो छोटा-छोटा करेला होता है ना, उसका जो कड़वापन थोड़ा ज़्यादा होता है शायद से, मेरे हिसाब से मुझे लगता है। तो ये जो करेला है ना, इस रेसिपी के लिए बेस्ट है। तो हम इसे क्या करेंगे, इस तरह से स्लाइस में कट कर लेंगे। जैसे हम आलू से french fries कट करते हैं ना, आलू जैसे कट करते हैं, ठीक उसी तरह से हमें काट लेना है। तो अभी हमें एक काम करना है जिससे इसका कड़वापन गायब हो जाएगा। तो अभी हम पानी लेंगे, पानी में देंगे एक चम्मच भर के नमक और पूरा तीन से चार चम्मच नींबू का रस, और इसे हम मिला लेंगे। और इसमें जो है ना, ये जो पानी है, इसमें हम करेलों को कम से कम दस मिनट के लिए भिगो के रख देंगे। इससे क्या होता है, जो करेले का जो एक्स्ट्रा बहुत ज़्यादा कड़वापन है वो चला जाता है, तो आपको करेला बहुत कड़वा नहीं लगेगी। नींबू और नमक के पानी से इसका जो कड़वापन है ना, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट चली जाएगी और बाकी का जो बचा कुचा रहेगा वो हम आगे कुछ करते हैं। तो अभी हम यहाँ पे इसका बैटर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे तीन चम्मच चावल का आटा, करीब तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर का यूज़ किया है। अपने टेस्ट के अनुसार नमक देंगे, चुटकी भर हल्दी देंगे। अभी निकलेगा खजाना, मतलब मसाले का पिटारा। और ये जो पिटारा है ना, बहुत लोगों ने मुझे मैसेज किया था, मतलब पूछा था कि कहाँ से लिया है, कैसे। तो ये मैंने अमेजन से लिया है। अगर लेना है तो इसका लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप देख लीजिएगा, वहाँ से ले लीजिएगा। बहुत ही एक सौ दस रुपये करीब ऐसा लिया था शायद। तो अभी हमने यहाँ पे जीरा, धनिया, लाल मिर्च का पाउडर डाला, मिला लिया और इसमें अभी हम पानी डालेंगे और इसका जो बैटर है वो तैयार करेंगे। जो बैटर है ना, वो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना है, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं होना है, मीडियम रहना है। तो चलिए अभी देख लेते हैं और थोड़ा पानी ऐड करके तो इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो बस जीरा, धनिया, लाल मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी से ये बैटर हमने तैयार किया है। तो अभी दस मिनट हो चुके हैं इसे भिगोया हुआ। तो मैं आपको एक दिखाती हूँ कि बैटर कैसी होनी है, मतलब अच्छी तरह से ज़्यादा पतला भी नहीं होना है, तो अच्छी तरह से कोट होना है। तो मुझे लगता है ये थोड़ा पतला ही हो गया है, इसे और थोड़ा मोटा करना होगा। तो सबसे पहले हम करेले को डाल देते हैं, तब हमें पता चलेगा कि कितना हमें फिर चावल का आटा, अब बेसन भी ऐड कर सकते हैं।
तो ये जो पतीला है ना थोड़ा छोटा हो रहा था तो मैंने दूसरे एक पतीले में ट्रांसफ़र कर लिया इसे। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे तेल लेंगे, रिफाइन ऑयल। इसमें आपको बहुत ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, आप थोड़े से तेल में भी इसे बना सकते हैं। तो देखिए ये अच्छी तरह से कोट कर कर के हमने यहाँ पे डाल दिया। तो आप ना इसे, अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप बेसन और चावल के आटे से भी बना सकते हैं। और अगर सिर्फ चावल के आटे से बनाना चाहे तो भी बना सकते हैं, लेकिन कॉर्नफ्लोर से ना ये बहुत क्रिस्पी होता है, तो इससे अच्छा होगा। और वैसे भी हम फ्रेंच फ्राइज़ बना रहे हैं ना, तो वो मतलब फीलिंग्स तो आनी चाहिए। तो अभी हम इसे देखिए इस तरह से धीमी आंच में, आंच को धीमा ही रखना है क्योंकि हमने करेले को यहाँ पे बॉईल नहीं किया है। तो आपको धीमी आंच में कम से कम पाँच से छः मिनट लगेंगे, सात मिनट भी लग सकते हैं। आपको धीमी आंच में इसे अच्छी तरह से कलर आने तक फ्राई कर लेना है। तो इसका ये तो है करेला, लेकिन आप बोलोगे कि करेला है तो कड़वा तो होगा ही, लेकिन ऐसा नहीं है, ये थोड़ी भी कड़वा नहीं लगती है। और मैं ऐसे नहीं बोलूँगी, आप खुद ट्राई करोगे तो आपको पता चलेगा, क्योंकि जब हम इसे धीमी आंच में इसे जब हम फ्राई करते हैं ना, तो ये बाहर की जो लेयर है वो बहुत क्रिस्पी हो जाती है और अंदर में ये बहुत अच्छी तरह से पक जाती है और इसका कड़वापन पूरा गायब हो जाती है। आप ट्राई करके देखना, अगर मैं झूठ बोल रही हूँ तो आके मुझे अनसब्सक्राइब कर देना, मैं बुरा नहीं मानूंगी। कभी काल कोई कोई बहुत कड़वा होता है तो हल्का लग भी सकता है, मैं ये नहीं कह सकती, लेकिन मैंने जो बनाया ना मुझे थोड़ी भी कड़वा नहीं लगी और मुझे लगता है आप लोग बनाओगे तो आपको भी नहीं लगेगी। तो ये देखिए हमने दो बैच में इसे फ्राई कर लिया है। ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है और इसका देख तो रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है देखने में। मैंने तो इसे चाय के साथ खाया है क्योंकि ये बहुत अच्छी लगी मुझे। जो आलू वाला फ्रेंच फ्राइज़ है ना, इससे भी ज़्यादा अच्छी लगी, हेल्दी भी है साथ ही साथ। तो देखिए ये कितना कुरकुरा है, तो मैं अंदर से आपको दिखा रही हूँ। तो आप सारे टिप्स एंड ट्रिक को फॉलो करके बनाएंगे तो ये बहुत अच्छी बनेगी। और अगर आप भी ट्राई करें ना तो मुझे कमेंट सेक्शन में एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपकी वाली कैसी बनी, मुझे बहुत अच्छी लगी। एक बार ट्राई करना तो बनता है।